ओम श्री गणेशाय नमः। राधे राधे एवरीवन। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि गणेश चतुर्थी के दिन गणेश जी की स्थापना और पूजा कैसे की जाती है। तो देखिए, भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष में आने वाली चतुर्थी तिथि को गणेश चतुर्थी के रूप में मनाया जाता है। इस दिन गणेश जी की स्थापना की जाती है। कुछ लोग डेढ़ दिन, तीन दिन, पाँच, सात या दस दिन के लिए गणेश जी की स्थापना करते हैं। तो आप चाहे कितने भी दिन के लिए स्थापना कर रहे हो, गणेश जी की जो स्थापना है उसकी विधि एक जैसी ही रहती है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि गणेश चतुर्थी के दिन हमें स्थापना और पूजा कैसे करनी है। तो देखिए, गणेश चतुर्थी के दिन सबसे पहले तो जिस जगह पर भी आप स्थापना करेंगे उस जगह को अच्छे से साफ करके एक चौकी लगा लेंगे। चौकी पर लाल रंग का वस्त्र हम बिछा लेंगे। अब गणेश जी की स्थापना करने के लिए इस चौकी पर हम चावलों का आसन देंगे। तो थोड़े से चावल यहाँ पे हम रखेंगे और इन चावलों के ऊपर हम गणेश जी की जो नई मूर्ति लेके आए हैं, जो नया स्वरूप लेके आए हैं, उनको हम विराजमान कर देंगे। तो यहाँ पर हमने गणेश जी को विराजमान कर दिया है। इसके साथ ही हमें अपने घर के मंदिर में जो हमारे छोटे से गणेश जी होते हैं उनको भी विराजमान करना है। और गणेश जी के साथ में रिद्धि माता और सिद्धि माता को हम यहाँ पर सुपारी के रूप में विराजमान करेंगे। तो पहले थोड़े से चावल का आसन देंगे, उसके बाद हम सुपारी के रूप में रिद्धि माता सिद्धि माता को भी विराजमान कर देंगे। अब हमें कलश की स्थापना करनी है। तो कलश की स्थापना करने के लिए हम चावल की ढेरी लगा लेंगे। आप चावल की ढेरी लगा के कलश की स्थापना कर सकते हैं या आप अष्टदल कमल भी बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर आठ लाइन लगा के अष्टदल कमल बना लिया है। अब इसके ऊपर एक जल से भरा हुआ कलश हम रखेंगे। तांबे या पीतल का कलश हमें लेना है। उसमें हम सुपारी, हल्दी, सिक्का, थोड़े चावल और दुर्वा घास, ये पांच चीजें हम डाल लेंगे। अगर आपके पास साबुत हल्दी नहीं है तो आप हल्दी पाउडर भी ले सकते हैं। पांचों चीजें डालने के बाद फिर आम के पत्ते हम इसमें लगा देंगे। आम के पत्तों पर आप तिलक जरूर कर लीजिएगा। पाँच, सात, नौ कितने भी पत्ते आप आम के लगा सकते हैं। इसके बाद हमें कलश के ऊपर नारियल रखना है। तो नारियल पर आप कलावा बांध लीजिए और नारियल को तिलक कर लीजिए। अगर आप सीधा नारियल रख रहे हैं तो नारियल का मुख ऊपर की तरफ होना चाहिए और अगर आप लेटे हुए नारियल रख रहे हैं इस तरह से तो नारियल का जो मुख है वो आपकी तरफ यानी साधक की तरफ होना चाहिए। तो हम इधर देखिए इस तरह से नारियल रख देंगे। नारियल का जो मुख है वो हमारी तरफ है। गणेश चतुर्थी के दिन इस तरह से हम स्थापना कर लेंगे। स्थापना करने के बाद हाथ जोड़कर प्रार्थना करेंगे, हे गणेश जी महाराज, आज से मैं आपके इतने दिन के लिए अपने घर में स्थापना कर रही हूँ, आप मेरी पूजा को स्वीकार करें और अगर कोई गलती रह जाती है तो मुझे क्षमा करें। इस तरह से संकल्प करने के बाद फिर हम पूजा शुरू करेंगे। तो पूजा में सबसे पहले जल के छींटे लगाकर हम सभी को भाव रूप में स्नान करा देंगे। भाव रूप में स्नान कराने के बाद फिर हम देसी घी का दीपक जलाएंगे। आप देसी घी का या तिल के तेल का दीपक जला सकते हैं। अब देखिए स्नान हमने करा दिया था। अब हम वस्त्र के रूप में जनेऊ समर्पित कर देंगे। अगर आपके पास सफेद जनेऊ है तो थोड़ा सा चंदन या हल्दी आप इस पे जरूर लगा दीजिएगा। तो यहाँ पर हमने चंदन लगा दिया है। अब हम गणेश जी को जनेऊ समर्पित करेंगे।
जनेऊ समर्पित करने के साथ साथ हमें वस्त्र स्वरूप कलावा भी समर्पित करना है। तो यहाँ पर जनेऊ और कलावा हमने समर्पित कर दिया है। साथ में ही जो रिद्धि माता और सिद्धि माता हैं, उन्हें भी हम वस्त्र के रूप में कलावा समर्पित कर देंगे। तो सुपारी के रूप में जो रिद्धि सिद्धि माता हमने स्थापित की थी, उनको भी हम वस्त्र के रूप में कलावा समर्पित कर देंगे। इसके साथ ही देखिए, जो हमने कलश लिया है, कलश पे हमने पहले ही नारियल पे कलावा बांध लिया है। अब हम इत्र समर्पित करेंगे और इत्र के बाद हम सभी को तिलक कर देंगे। तो पहले हम रोली से तिलक करेंगे, उसके बाद हम चंदन से तिलक कर देंगे और गणेश जी के साथ साथ रिद्धि सिद्धि माता को भी हम तिलक करेंगे। तिलक करते समय हमें ध्यान रखना है कि मूर्तियां हिलनी नहीं चाहिए, बहुत सावधानी से हम तिलक करेंगे क्योंकि एक बार स्थापना के बाद फिर मूर्तियों को हिलाया नहीं जाता है। तो यहाँ पर हमने सभी को तिलक कर दिया है, कलश पर हम स्वास्तिक बना देंगे। अब हम सभी को चावल समर्पित करेंगे। तो पूजा में जब भी चावल लेते हैं ना, साबुत चावल लेते हैं, टूटे हुए चावल नहीं होने चाहिए, तो चावल समर्पित कर देंगे। दिए को भी हमें तिलक करना है, दिए का भी पूजन किया जाता है। इसके बाद हम फूल समर्पित करेंगे। तो लाल रंग के फूल मिल जाए बहुत अच्छी बात है, लाल रंग के ना मिले तो जो फूल मिले वो समर्पित कर दीजिएगा। फिर हम दुर्वा घास समर्पित करेंगे। तो देखिए, जितने दिन की भी आपने स्थापना की है, डेली आपको नई दुर्वा घास लेके आनी है। आप किसी भी पार्क से ला सकते हैं। आप चाहें तो किसी पार्क से आप एक बार दुर्वा घास ले आइएगा और रोजाना आप उसमें से थोड़ी थोड़ी दुर्वा घास डेली समर्पित कर सकते हैं। दुर्वा घास हमें जरूर समर्पित करनी है। इसके बाद भोग के लिए हमें नारियल और गुड़ समर्पित करना है। तो नारियल को आधा काट लेंगे, इसके अंदर गुड़ भर देंगे और ये पूरे जितने दिन की आपने स्थापना की है पूरे दस दिन तक ये नारियल गणेश जी के पास ही रखा रहेगा। तो गुड़ और नारियल का भोग हमें जरूर जरूर समर्पित करना है। तो यहाँ पर गुड़ नारियल हमने समर्पित कर दिया है। इसके बाद हम पान का भोग समर्पित करेंगे। मीठा पान मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, आप मीठा पान समर्पित कीजिएगा। मीठा पान ना मिले तो पान के पत्ते के ऊपर सुपारी, लौंग, इलायची और पतासा यानी कि मीठा रख के भी हम समर्पित कर देते हैं। तो यहाँ पर हमने पान समर्पित कर दिया है। इसके बाद भोग के लिए आप कोई भी मिठाई समर्पित कर सकते हैं। मोदक अगर समर्पित करें बहुत अच्छी बात है, क्योंकि गणेश जी को मोदक अति प्रिय हैं। मोदक ना मिले तो लड्डू, बर्फी, कोई भी भोग आप बनाकर या बाजार से लाकर समर्पित कर सकते हैं। इसके साथ ही हम ऋतुफल समर्पित कर देंगे। ऋतुफल में हो सके तो आप केला जरूर समर्पित कीजिएगा। फिर हम पंचमेवे का भोग लगा देंगे। जो भी भोग अवेलेबल है वो भोग लगाने के बाद फिर धूप दीप दिखाकर बहुत ही प्रेम पूर्वक हम गणेश जी की आरती करेंगे। आप चाहें तो आप कपूर से आरती कर सकते हैं या जो दिया आपने जलाया है आप उससे भी आरती कर सकते हैं। बहुत प्रेम पूर्वक गणेश जी की आरती करने के बाद हाथ जोड़कर पूजा में रही कमियों के लिए क्षमा याचना करेंगे और अपनी मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए गणेश जी से प्रार्थना करेंगे। इस तरह से गणेश चतुर्थी के दिन सुबह हमें स्थापना करनी है और पूजा करनी है। पूजा के बाद जो जल का लोटा है वो सूर्य देवता को अर्घ दे देंगे। इसके साथ ही देखिए, शाम के समय भी हमें पूजा जरूर करनी है, दिया जलाना है, भगवान को भोग लगाना है और आरती करनी है। तो शाम के टाइम पर भी आप भोग आरती जरूर जरूर कीजिएगा। इसके साथ ही जो नारियल और गुड़ का ये भोग है ये पूरा दस दिन यहीं रखा रहेगा, जितने दिन की स्थापना है ये रखा रहेगा। बाकी पान और जो भी आपने मिठाई और फल चढ़ाए हैं ये पूजा के बाद आप सभी में बांट सकते हैं।
भोग को सारा दिन यहाँ पे नहीं रखे रहने देना है, सिर्फ नारियल और गुड़ को ही रखे रहने देना है। बाकी जो भोग है वो सभी घर के सभी सदस्यों में और सभी परिवारजनों में आप बांट दीजिएगा। तो इस तरह से हमें पूजा करनी है। भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष में आने वाली गणेश चतुर्थी को सबसे बड़ी गणेश चतुर्थी माना जाता है। इस दिन गणेश जी की स्थापना और पूजा करने से घर में अन्न धन की बरकत रहती है और खुशहाली बनी रहती है। तो आप भी गणेश चतुर्थी के दिन जितने दिन की भी हो सके उतने दिन की गणेश जी की स्थापना आप जरूर कीजिएगा। और आप चाहे कितने भी दिन की स्थापना कर रहे हो, स्थापना की विधि एक जैसी ही रहती है। आगे दस दिन तक हमें पूजा कैसे करनी है इसका वीडियो आपको अलग से चैनल पर मिल जाएगा, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से देख लेना। फ्रेंड्स, गणेश चतुर्थी के दिन गणेश जी की स्थापना और पूजा की ये सरल विधि आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो, वीडियो आपके लिए थोड़ी बहुत भी यूजफुल हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। और हम महिलाएं घर में तीज त्योहार कैसे करते हैं ये देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सुख करता विघ्न हर्ता गणेश जी की कृपा आप पर सर्वदा बनी रहे, इसी कामना के साथ फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में। तब तक के लिए ओम श्री गणेशाय नमः। राधे राधे।